हेलो my dear friends, तो न्यूज़ आपको मिल गई होगी कि जो आपका एग्ज़ाम था वो कैंसिल हो चुका है। इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर ये इन्फॉर्मेशन आ गई है कि जो इरेगुलरिटी और टेक्निकल ग्लिच की वजह से जो भी ऑनलाइन एग्ज़ाम में आपको प्रॉब्लम आई थी उसकी वजह से आपका जो ये एग्ज़ाम है ये कैंसिल हो गया है। बट इन्होंने अभी तक कोई भी नेक्स्ट डेट नहीं दी है इस एग्ज़ाम की। तो अब आप मान के चलते हो कि आपके पास 25-30 डेज़ और है, मिनिमम 25-30 डेज़ और हैं इस एग्ज़ाम को और अच्छे से प्रिपेयर करने के लिए। इन्होंने ये नहीं सोचा है कि कितने स्टूडेंट्स थे जो कहीं और से रिजर्वेशन करा कर आए थे, कितने स्टूडेंट थे जिन्होंने at least 24 hours 72 hours travel करके एग्ज़ाम देने आए थे एक सेंटर से दूसरे सेंटर पर। बट ठीक है, एटलीस्ट इन्होंने रिकंसीडर किया। आप अपने लिए पॉजिटिव साइड यही मान सकते हैं, आपको और ज़्यादा टाइम मिल गया, आपको पेपर का एक, आप ये मान के चलिए कि आपको एक मॉक टेस्ट देने का मौका मिल गया। डेफिनेटली उसका कॉस्ट कुछ ज़्यादा ही था, आपको पूरा बहुत मेहनत करनी पड़ी है। बट डियर स्टूडेंट, अभी आपके पास 25-30 डेज़ हैं। पॉजिटिव साइड सोचेंगे तो आपको और मोटिवेशन मिलेगी कि हाँ, एक लक और एक और आपके पास हार्डवर्क करने का मौका है। तो डियर स्टूडेंट, इसके लिए आप बिल्कुल से अब अपने करंट अफेयर्स और अपने जितने भी जनरल साइंस और जितना भी पेपर का पैटर्न आपने देख लिया है, एप्टी, इन सबको बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना शुरू कीजिए। जो ये 25-30 डेज़ मिले हैं, शायद फिर ये अब दोबारा नहीं मिलेंगे। ये आपका गोल्डन चांस है कि जो भी प्रिपरेशन आपकी हो चुकी है, बस आपको ब्रशअप करना है, मॉक टेस्ट लगाने हैं, क्वेश्चंस पेपर करना है, मैराथन क्लास के क्वेश्चंस को और अच्छे से प्रैक्टिस करना है और रिजल्ट आपके सामने दोबारा बहुत अच्छे से आएगा। होपफुली आपके जो जो भी मेल्स किए हैं, मैंने भी इनको पर्सनली मेल डाला था, आपने जो भी मैं मेल्स किए हैं, इनकी जो टेक्निकल ग्लिच थी, लाइक अटेंडेंस नहीं थी और इनके पेपर बहुत रैंडमली ऑर्गेनाइज थे, सेक्शन वाइज नहीं था, तो ये सारी चीज़ें इनको मेल में समझ में आएंगी कि क्या प्रॉब्लम हुई है। और इसके अल-, साथ ही ये प्रॉपर एक सिस्टमेटिक वे में एग्ज़ाम को कंडक्ट कराएंगे। आपकी साइड जो ये फैसला आया है, अब आप पास्ट को ठीक नहीं कर सकते हैं। जो आपके पास बचा हुआ है, ये 25-30 डेज़ का टाइम बचा हुआ है, तो आप निगेटिव बिल्कुल मत सोचिए, आप अपनी तरफ से पॉजिटिव सोचिए कि हाँ, शायद एक बार और टिकट कराकर आपको एग्ज़ाम देना पड़े, बट शायद ये आपका फ्यूचर बदल दे। ये 25-30 डेज़ जितने भी आपको एग्ज़ाम्स के मिल रहे हैं, ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे। तो अपना 100% दो, जो टॉपिक बचा रह गया उसको कवर करो। मैं कुछ और वीडियोस भी इनके कुछ बायो के क्वेश्चंस मुझे ऐसे मिले थे जो मेरे सेक्शन से नहीं आए थे, लाइक आरबीसी का मैंने सिर्फ बेस बताया था, क्वेश्चन इनका अंदर, अ, मतलब डेप्थ में पूछा गया था, वो टॉपिक बायो के जो नहीं आए थे मैं उनको जल्द ही अपलोड करूंगी, जो क्वेश्चंस आपके इसमें नहीं आए थे। और एक दो क्लासेस के बाद आपकी पूरी जनरल साइंस आपको समझ में आ गया है कि आपने यहीं से कंप्लीट किया है और दोबारा भी पेपर यहीं से आएगा। आप इस चीज़ को, अ, मेरे वर्ड्स को नोट कर लो कि दोबारा जो भी जनरल साइंस का पेपर आएगा वो मेरी ही मैराथन क्लास से आएगा। तो बस जो दो तीन पॉइंट्स छूट गए हैं, लाइक किंगडम्स में मैंने प्लांट किंगडम वगैरह नहीं पढ़ाया था, मैं उसको जल्द ही कवर करूँगी। और आप अपनी तैयारी फिर से शुरू कर दो। इंग्लिश के जो बेसिक रूल्स हैं, एप्टी की जो प्रैक्टिस है वो करना। जनरल साइंस आप मेरी मैराथन से करो, आपको बहुत अच्छा स्कोर करने का मौका मिलेगा। Thank you.